स्वागत है दोस्तों आपका फिर से एक नए वीडियो में इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने Facebook एकाउंट का पासवर्ड कैसे चेंज करना है तो बिने टाइम वेस्ट किये चलिए हम लोग वीडियो को डिरेक्टली स्टार्ट कर लेते हैं तो यहाँ पर चलिए मैं अपना Facebook एप उपन कर लेता हूँ तो आप लोग भी जल्दी से अपना Facebook एप उपन कर लीजे अब यहाँ पर देखिए आपको सबसे उपर आपका profile आइकन दिखरा होगा Facebook का तो इस पर आपको क्लिक करना है और सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देखिलीजे कि आप लोग अपने page से login है या फिर अपने profile से login है अगर आपने Facebook एकाउंट से कोई page बना रखा है और उसको आपने यहाँ पर login करके रखा है तो आपको वो setting मिलेगी ही नहीं जहां से आप लोग password चेंज कर सकते हैं तो आप लोग सबसे पहले अपने personal account में switch कर लिजे यहाँ पर आपको goal सी चकरी दिख रहे होगी उस पर आप लोग click किजे और आपका account switch हो जाएगा उसके बाद जब आप लोग अपने personal account में आ जाएंगे तो यहाँ पर आने के बाद आप लोग scroll करते हो एक दम नीचे चले जाएए यहाँ पर आपको एक option मिला होगा setting and privacy इस पर आप लोग click किजे अब देखे कैसारे option खुल कर आ गया है तो यहाँ पर आपको settings का option मिला है बस आपको इसी वाले option पर click कर लेना है अब जैसे आप लोग इसमें आएंगे setting and privacy में तो सबसे उपर top में आपको एक डबबा मिलेगा इस डबबे में आपके account से जुड़ा होगा हर एक setting मिलेगा account center करके इसका नाम है तो यहाँ पर देखे एक option है see more in account center तो आपको इस पर tap करना है अब जैसे आप लोग इस पर click करेंगे तो यह देखे यहाँ पर एक tab open होगया है अब यहाँ पर आपके profile से जुड़ा हुआ हर एक setting आपको मिल जागा तो यहाँ पर एक option है password and security तो आपको इस वाले option पर click करना है अब देखे कितना easy हो गया है यहाँ पर option आगया है change password तो आपको गया करना है इस पर click कर लेना है अब यहाँ पर आप लोग देख लिजे कि आपने कितने profile login किये हैं अपने facebook app में और जिस भी profile का आपको password चेंज करना है उसको यहाँ पर select कर लिजे फिलाल के लिए मेरा एक ही account है तो चलिए मैं इस पर click कर लेता हूँ आप लोग दिख लिजे कि आपने कितना account login करके रखा है एक ही है तो कोई बत नहीं दो चार है तो उसमें से account select कर लिजे जिसका password आपको change करना है अब यहाँ पर जैसे आप लोग आएंगे तो देखे पूछरा current password, new password, retype password अब अगर आप लोग को अपना current password पता है facebook का तो वो enter किजे अगर आप लोग को अपना facebook का ही password नहीं पता है तो इस पर मैंने एक वीडियो बनाया है यहाँ पर आप लोग उपर thumbnail देख सकते हैं उस वीडियो को फटा फट से जाकर देखिए यह फिर अगर आप कोई वीडियो नहीं मिलती है मेरे चनल पर तो आप लोग youtube पर सर्च कीजे facebook password कैसे पता करें by ytguru support ओके यह आप लोग सर्च करेंगे तो directly आपको मेरा ही वीडियो मिलेगा तो आप लोग जाकर देखिलिजेगा बहुत easy तरीका है अब तक का सबसे easy तरीका मैंने आपको बताया है facebook password पता करने का उसको देखिलिजेगा लेकिन अगर आपको password पता है तो यहाँ पर आप लोग current password एंटर कर दीजे मैं यहाँ पर password को paste कर देता हूँ अब यहाँ पर आ और यहाँ पर फिर से repeat करना है अगर आपको देखना है password सही डाला है यहाँ पर आपको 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 अप्सन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर बता रहा है your password change अब देखिए यहाँ पर यह बता रहा है कि आपका जो facebook एकाउंट है वो अब तक कहा कहां पर login हुआ हुआ है अगर आप लोग चाहते हैं तो इसको log out कर दीजे हर जगें से सारे device को आप लोग ऐसे एक एक करके select कीजे और इसको log out पर अगर आप लोग click कर देंगे तो जितनी भी device में आज तक आपका facebook account login हुआ होगा या फिर login है सब जगें से log out हो जाएगा अगर आपका password hack हुआ है तो सब जगें से log out कर दीजे लेकिन अगर आप चाहते हैं नहीं भाई मैं रहने दूँगा नहीं कहीं से मुझे log out करना है तो यहाँ पर आपको stay login पर click कर देना है अब देखिए बस आपका facebook का password change हो गया अब आपकी बले बले आपका काम हो गया तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो से अगर आपका जरा सा भी help हुआ हो तो वीडियो को फटा फट से एक like कर दीजेगा और चैनल को अगर आपने अभी तक subscribe नहीं के तो subscribe करके bell icon को भी जरूर से प्रेस कर लिजेगा